दोस्तों आज हम देखेंगे थंडरबर्ड का माइलेज टेस्ट करके 350 सीसी थंडरबर्ड कितने का एवरेज देती है। अगर आपको नहीं पता है कि थंडरबर्ड कितने का एवरेज देती है तो इस वीडियो को देखिए और आज हमें भी पता चलेगा और आपको भी पता चलेगा कि कितने का एवरेज देती है। तो हमारे पास ये बोतल है, इसमें हमने 100 ml petrol डाल रखा है। 1 किलोमीटर चलती है तो 10 का एवरेज आएगा, 2 किलोमीटर चलती है तो 20 का। ठीक है, तो देखते हैं 100 ml में कितने किलोमीटर चल पाती है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीधे राइट पे चलते हैं और हम किस से इसको कनेक्ट करेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। हम यहाँ से पाइप निकालेंगे और इसको ऊपर से कनेक्ट कर देंगे। हम सिर्फ इतना चेक करेंगे कि जितना Carburetor में रहने देंगे, ये बोतल के अंदर जितना भी पेट्रोल है सिर्फ इसका यूज़ करेंगे। ठीक है, इसका यूज़ करेंगे और यहाँ से देखते हैं कि कितने किलोमीटर चलती है। तेल जैसे ही यहाँ पे पहुँचेगा एंड हो जाएगा और हम इसको वहीं पे स्टॉप कर देंगे और देखते हैं कितना किलोमीटर। और उससे पहले आपको रीडिंग दिखा देते हैं, रीडिंग कितनी है। तो अभी आप हमारा ट्रिप मीटर देख सकते हैं। ट्रिप मीटर हमने 0 कर रखा है बिल्कुल। ठीक है, इससे कंफर्म हो जाएगा कितने किलोमीटर चली है गाड़ी। और यहाँ पे हमारा पेट्रोल देख सकते हैं, 100 ml petrol है, वो हमने यहाँ कनेक्ट कर रखा है। पेट्रोल जैसे ही यहाँ पहुँचेगा हम इसको रोक देंगे गाड़ी और देखते हैं कितना किलोमीटर चलती है गाड़ी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मेक श्योर आपको वीडियो पसंद आएगी। तो अब चलते हैं और देखते हैं कि कितने किलोमीटर चलती है थंडरबर्ड, और इससे पता चलता है कि माइलेज कितना आता है थंडरबर्ड का। और अभी हमने ट्रिप मीटर को 0 कर दिया है और चलते रहते हैं। और आप लोग बताइए कि थंडरबर्ड का माइलेज आपकी नज़र में, आपके पास जो बाइक है थंडरबर्ड, उसका कितने का माइलेज है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को दबा दीजिए, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और किस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हैं या आपकी बाइक कौन सी है उसका माइलेज टेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करिए, उस बाइक के ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे माइलेज टेस्टिंग का कि इसका माइलेज कितना है। और हमने अभी नया वीडियो बना रखा है रियर डिस्क ब्रेक के ऊपर जो स्टैंडर्ड में लगता है, और थंडरबर्ड जो हमने उसमें यूज़ कर रखा है जितना भी मटेरियल वो थंडरबर्ड का है। और अगर आपके पास भी थंडरबर्ड है तो ये वीडियो बताइए कि आपकी गाड़ी कितने का एवरेज देती है और इसमें कितने का है, कितने का फ़र्क आता है हमारी राइडिंग पे या फिर आपकी राइडिंग में कितने का फ़र्क है, और आपकी गाड़ी कितने किलोमीटर चल चुकी है अभी तक और उसके अंदर इंजन नॉइस या फिर सर्विस कितने किलोमीटर पे होती है।
और सबसे मेन, मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था कि आप लोगों को रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, तो जैसे कल संडे है तो एक हफ्ते के पूरे जितने भी कमेंट हैं मैं उठाऊँगा और जो अच्छे जेन्युइन कमेंट रहेंगे उनका रिप्लाई करूँगा। उसके ऊपर एक वीडियो बनाता हूँ। अगर बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए आप लोग बताइए, और आपके कमेंट को उसमें लगाना है और बताना है कि आपकी समस्या का समाधान, तो कमेंट करिए। बहुत जल्दी वीडियो आएगा इसके ऊपर, क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से प्लान कर रहा हूँ कि मैं यार टाइम ही नहीं निकाल पा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा समस्या हो गई है। और कहते हैं हर समस्या का समाधान होता है, इसी तरह आज हम इस वीडियो को बना रहे हैं जिससे कि समाधान निकाल सकें। मेन मोटिव यही है कि समस्या का समाधान निकाल पाना है। मेरे पीछे इकबाल भाई बैठे हैं, वो देख रहे हैं बोतल में तेल जब एंड होगा वो मेरे को बता देंगे, क्योंकि मैं अभी राइड कर रहा हूँ तो बोतल तो मैं देख नहीं पा रहा हूँ। तो पीछे मेरे पीछे इकबाल भाई बैठे हैं जिनका चैनल है बजाज टिप्स एंड ट्रिक करके, जो बाइक के बजाज से रिलेटेड, मतलब अगर मेरी नज़र में बजाज से रिलेटेड कुछ भी जानना है तो उनके चैनल पे एक बार ज़रूर विजिट करिए और उनको भी सपोर्ट करिए। फ़िलहाल मैं उनके चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और वहाँ पे आप आराम से जाके उनके चैनल को विजिट कर सकते हैं। काफ़ी मज़ा आएगा, उनके चैनल पे जाइए। और अब थोड़ा सा दूर रह गया है, यहाँ से हम इधर की साइड जाते हैं। 1.7 किलोमीटर चल चुकी है, 1.8 चल चुकी है और तेल अभी हमारा बचा है, तेल काफ़ी है। तेल यहाँ पे आप देख सकते हैं, तेल अभी बचा है और पाइप डायरेक्ट नीचे पहुँच रखा है Carburetor में। 2 किलोमीटर चल चुकी है, मतलब 20 से तो ऊपर का एवरेज है। मेरा मानना है कम से कम 4 से 4.5 किलोमीटर जानी चाहिए। अगर गाड़ी हमारी 4 से 4.5 किलोमीटर जाती है तो इससे बड़ी एवरेज और क्या चाहिए, है ना। तो यही है, मेरे को लगता है कि 4 किलोमीटर तो जाना ही चाहिए। 2.4 किलोमीटर मतलब 25 तो पार कर चुके हैं। अभी हम यहाँ से मोड़ देते हैं क्योंकि डाउन में गाड़ी कम एवरेज, मतलब कम पेट्रोल पीती है। तो मैं चाहता हूँ कि जितना थ्रोटल खींचा जाए उतना खींच के चलाया जाए।
2.5 किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी और अभी भी पेट्रोल बचा है।
हाँ जोई थी
और
वो कार वाली थी जो। हाँ वो पैसे ले लेना।
मैं सोचता हूँ कि अगला वीडियो बनाएंगे हम जैसे मार्केट के अंदर, कि मार्केट के अंदर मतलब कितना कैसे एवरेज रहता है, और ड्राइविंग के ऊपर भी एक वीडियो बनाने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम से ड्राइविंग के ऊपर मैंने को काफ़ी सारे कमेंट थे। और सबसे पहले मैं एक बात बता दूं आप लोगों को कि आप लोग कमेंट करते हैं, मैं कमेंट पढ़ता ज़रूर हूँ और देखा होगा हार्ट करता हूँ, हार्ट देता हूँ, क्योंकि हर बार रिप्लाई कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और गाड़ी अभी हमारी 3 किलोमीटर चल चुकी है, तो 30 प्लस एवरेज आ गया है। अभी देखते हैं और कितना किलोमीटर चलती है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। यहाँ से ही हम जाते हैं लेफ़्ट को और आगे जाने के बाद देखते हैं कितना और जा पाएगी गाड़ी हमारी। 3.2 किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी। और कितना चल चुकी है तेल अभी?
हाँ लगभग 1 किलोमीटर।
ओके, मतलब 40 प्लस अगर पेट्रोल कमाल हो जाएगा, और 40 प्लस किलोमीटर MPL। और काफ़ी टाइम से मैं ये सोच रहा हूँ कि यार मोटो ब्लॉगिंग के ऊपर वीडियो बनाया जाए। अपने पास पूरा सेटअप है, आप साउंड सुन सकते हैं, जिसके लिए मैंने काफ़ी खर्चा किया था कि गाड़ी चलाते समय अगर पीछे का जो सन्नाटा आता है ना, बैक नॉइस, गोप्रो के लिए एक अलग से एडाप्टर ख़रीदना पड़ता है। उसका भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, गोप्रो का लिंक भी नीचे मिल जाएगा अगर आप एक गोप्रो बाय करना चाहते हैं। जिस टाइम मैंने ख़रीदा था उस टाइम ये 36,000 रुपये का था, 36,000, और 6,000 रुपये का इसका अडाप्टर ख़रीदा था। माइक, जो इसके अंदर माइक है, माइक सबसे सस्ता ख़रीदा है, 300 रुपये के आसपास का माइक है। और अभी हमारी गाड़ी चल चुकी है 3.9, मतलब लगभग 40 किलोमीटर, 4 किलोमीटर चलने वाली है। और 4 किलोमीटर हो गया पूरा, मतलब 40 प्लस एवरेज है अभी है। तेल लास्ट और देख लेते हैं कितना है।
बोतल में नहीं, पाइप में।
बोतल में ख़त्म और पाइप में थोड़ा सा रह गया, नीचे की साइड को जा रहा है। जैसे ही एंड होता है मैं गाड़ी को वहीं रोक दूंगा। और गाड़ी अभी भी हमारी चल रही है, मेरे को ख्याल से 200 मीटर और जाना चाहिए, मतलब हमारा एवरेज रहेगा अप्रोक्स कितना रहना चाहिए, 42 तो पार हो गया, 42 पार हो गया है। मतलब अगर आप अच्छे राइडर हैं, आपकी ड्राइविंग अच्छी है तो 43, मतलब 45 के आसपास आ जाना चाहिए। अभी देखिए पेट्रोल कहाँ पहुँचा, पाइप में नीचे,
ये तुम्हारे हाथ के पास बस रोक।
मतलब यहीं पे, मतलब ये समझ लीजिए 45 का एवरेज आपका बहुत आराम से निकल गया है। अब मैं यहाँ पे साइड लगाता हूँ, गाड़ी को घुमा लेता हूँ और 45 का एवरेज है, मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ मीटर के अंदर, आप बिल्कुल क्लियर देख सकते हैं मीटर के अंदर 4.5 किलोमीटर, ठीक है। अब मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ बोतल में कितना तेल बचा है नीचे। ये देखिए यहाँ पे अभी भी तेल दिखा है, दिख रहा है ना आपको? तो यहाँ पे इतना तेल अभी भी बचा है, मतलब आप समझ लीजिए 46, ये ख़त्म हो गया तेल और इसको लगा दिया। तो यही था गाड़ी का एवरेज, आपको बता दिया 46 किलोमीटर पर लीटर। तो 46 मतलब मैं समझ रहा हूँ कि अगर 45 भी आप चलाते हैं तो 45 का भी एवरेज रहेगा, बहुत बढ़िया है और काफ़ी अच्छा है। अब आप बताइए कि आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना है और अगला माइलेज टेस्टिंग वीडियो किस गाड़ी के ऊपर होना चाहिए। तो फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं इंतज़ार करूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम।